हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज हम सीखेंगे कि local storage क्या है, क्योंकि local storage बहुत ही ज़्यादा यूज़ होती है और हम जब भी कोई भी एप्लीकेशन बनाते हैं local storage का बहुत ज़्यादा काम होता है। तो सबसे पहले हम बताएंगे what is web storage API. एक एपीआई होती है जिसको हम कहते हैं वेब स्टोरेज एपीआई, तो वो क्या होती है उनके बारे में आज हम सीखेंगे। और दूसरा होता है what is the difference between session storage and local storage. दोस्तों ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि session storage और local storage में डिफरेंस कौन सा है, हम इन चीज़ को भी क्लियर करेंगे आज। और what is localStorage in JavaScript, JavaScript में local storage क्या है इसको हम देखेंगे। और local storage स्टोर क्या क्या करती है उसको भी हमको आ, हम देखेंगे उसको। और what is window localStorage, ये क्या होती है, तो what does localStorage work, local storage क्या काम करती है। देखें local storage में क्या क्या चीज़ें होती हैं। How to store value in local storage, उसके लिए हम यूज़ करते हैं सेट आइटम। और how to get item from localStorage, उसके लिए हम यूज़ करते हैं गेट आइटम। और how to delete localStorage session, उसके लिए हम यूज़ करते हैं रिमूव आइटम। और how to delete all the item in localStorage, उसके लिए हम यूज़ करते हैं क्लियर। और how to get the name of the key in the localStorage, उसके लिए हम यूज़ करते हैं की। और local storage किस ब्राउज़र को सपोर्ट करती है और local storage की लिमिटेशंस क्या हैं, इनके बारे में आज सीखेंगे। तो चलिए हम थ्योरी पे नहीं जाते हैं, डायरेक्ट हम सबसे पहले मैं आपको एक क्वेश्चन का हवाला दे देता हूं कि ये डिफरेंस क्या है in session storage localStorage की। इसके बाद हम चलते हैं कोड में। देखें डिफरेंस ये है कि local storage जो होता है ना वो परमानेंट के लिए होता है। सपोज हमने एक टैब खोल दिया, सपोज ये हमारे पास टैब है, इस टैब में जो भी डेटा होगी local storage में वो पड़ी रहेगी। जैसे हम इसको क्लिक करेंगे, इसको कट देंगे, इसको क्लोज करेंगे, लेकिन फिर भी जब भी हम खोलेंगे तो उसकी local storage की जो डेटा है वो पड़ी रहेगी, लेकिन जो session storage की डेटा है ना वो चली जाती है। तो ये मेन डिफरेंस है। और अब चलते हैं हमारे कोड में, कोड में चलते हैं कि local storage क्या है। सबसे पहले हम क्या यूज़ करते हैं, local storage में डेटा किस तरीके से स्टोर करते हैं। देखें सबसे पहले आपको क्या करना है कि आ, मैं करता हूँ local storage, थोड़ा जूम कर लेता हूँ आपको, ठीक अब सही है, ठीक हो गया बिल्कुल, अब मुझे लगता है सही है, ठीक है। अब मैं यहाँ क्या करता हूँ, यहाँ नहीं भाई यहाँ पे, ठीक है, यहाँ मैं लिखता हूँ localStorage dot set item, क्योंकि हम इस तरीके से पहला दो दो पैरामीटर होते हैं। एक तो ये होता है कि उसका नाम होता है, कहाँ पे हम स्टोर करना चाहते हैं। सपोज मैं इसको नाम देता हूँ यूजर इन्फो, ठीक है। और दूसरी चीज़ जो होगी, यहाँ हम डेटा क्या पास कर रहे हैं, सपोज मैं दे देता हूँ परसोत्तम, ठीक है। अब मैंने ये डेटा दे दी, अब देखते हैं इसकी डेटा ये परसोत्तम आई है या नहीं आई है। local storage में चलते हैं और यहाँ हम चलते हैं एप्लीकेशन में, देखें इसको मैं कंसोल करके देखता हूँ। अच्छा ठीक है, अब सही है, हम इसमें गए। अब देखें ये जो आ रही है ये परसोत्तम में डेटा आ रही है, ठीक है। यूज़र इन्फो में क्या आ गया, परसोत्तम आ गया। हम जैसे इसको क्लियर करते हैं और उसके बाद ठीक है, तो इस तरीके से अब मैं क्या करता हूँ कि एक और यहाँ पे मैं बना लेता हूँ कंपोनेंट। कंपोनेंट में क्या होगा, सॉरी ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ, लेट रिकॉर्ड, ठीक है। रिकॉर्ड के नाम से यहाँ मैं ऑब्जेक्ट में देता हूँ नेम देता हूँ परसोत्तम, ठीक हो गया। और इसके बाद मैं देता हूँ डेजिग्नेशन, ठीक है, मरण स्टेक स्टेक डेवलपर, ठीक हो गया। और उसके बाद मैं दे देता हूँ सिटी, सिटी देता हूँ कराची, ठीक है। अब हम डेटा इस जब देखें ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको समझना चाहिए। अभी मैंने यहाँ क्या सिर्फ परसोत्तम दिया, अब मैं यहाँ देता हूँ एक ऑब्जेक्ट देता हूँ, ठीक है, रिकॉर्ड। आप इसको सही से देखें क्योंकि ये समझ में आ गया, एक बार अगर आपको समझ में आ गया तो फिर कभी आप भूल भी नहीं पाएंगे, ठीक है। रिकॉर्ड दीजिए, अब देखें क्या डेटा आती है। हम चलते हैं एप्लीकेशन, देखें ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट एग्जैक्टली ये देखें ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट क्यों आ रहा है, क्योंकि हम जब भी डेटा स्टोर करते हैं local storage में, जब कोई ऑब्जेक्ट हम स्टोर करते हैं local storage में, तो इस तरीके से डायरेक्टली हम नहीं कर सकते स्टोर। उसके लिए क्या होता है कि एक मेथड है जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, ठीक है, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, ठीक है, उसके अंदर हम लिखेंगे रिकॉर्ड। देखें, अब देखें जैसे मैं इसको करता हूँ, ठीक हो गया, देखें ये आ गया यूजर इन्फो, नेम आ गया, डेजिग्नेशन आ गई। इस तरीके से नीचे आप देख सकते हैं नेम, डेजिग्नेशन आ गई, सिटी आ गया, नेम आ गया, परसोत्तम कराची, जो चीज़ें हैं इस तरीके से हम स्टोर करते हैं। और एक और क्वेश्चन यह आता है कि इन चीज़ों को हम स्टोर तो कर देते हैं, लेकिन फिर इसको गेट कैसे करेंगे। तो गेट करने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे सपोज मैं करता हूँ गेट डेटा के नाम से एक वेरिएबल ले लेता हूँ, ठीक है, और मैं इसको करता हूँ विंडो डॉट localStorage dot, यहाँ लिखेंगे गेट आइटम, not not के सेट आइटम, यहाँ लिखेंगे गेट आइटम। गेट आइटम के अंदर एक ही पैरामीटर आएगा, वो आएगा कि कौन सा local storage डेटा है। यहाँ है यूजर इन्फो है, ठीक है, यूजर इन्फो लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको कंसोल करके देखते हैं कि डेटा हमारे पास क्या आ रही है। Console dot log get data, ठीक हो गया। मैं आपको सामने भी डेटा लेके आके शो कराता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैंने एक बना लिया और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है, गेट डेटा। अब देखेंगे ये पूरा ऑब्जेक्ट आएगा। अब पूरा देखें ये पूरा ऑब्जेक्ट आ गया, लेकिन हमें ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए, हमें तो डेटा चाहिए कि डेटा इसमें कौन सी पड़ी है वही चाहिए। तो वो हम किस तरीके से एक्सेस करेंगे। अब देखें मैं कंसोल में जाता हूँ, कंसोल भी हमने किया था कंसोल, ठीक है, ये देखें डेटा आ गई है, लेकिन ये ऑब्जेक्ट तो नहीं आया है, क्योंकि ऑब्जेक्ट जो होता है ना, जैसे कि ऑब्जेक्ट ये नहीं है, ये डेटा स्ट्रिंगिफाई हो गई है, मतलब स्ट्रिंग में डेटा ये सारी आ गई है। तो हम इसको किस तरीके से बैक ऑब्जेक्ट में लेके आएंगे, तो जब हम बैक ऑब्जेक्ट में डेटा को लेके आएंगे तो फिर हम यूज क्या करेंगे, सपोज लेट आउटपुट, ठीक है, आउटपुट यहाँ मैं क्या करता हूँ, गेट डेटा जो पड़ी है, गेट डेटा, इसको कुछ नहीं करता हूँ, यहाँ पे मैं करता हूँ जेसन डॉट पार्स, पार्सिंग करते हैं, पार्सिंग कन्वर्ट करते हैं, मतलब जो डेटा हमारे स्ट्रिंग में पड़ी है उसको बैक टू हम ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करते हैं। तो इस तरीके से करेंगे गेट डेटा, ठीक हो गया। अब देखें यहाँ कुछ भी शो नहीं होगा भाई, कंसोल करके देखते हैं, सॉरी यहाँ पे हम नहीं आउटपुट देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब देखें कुछ भी शो नहीं हो रहा है भाई, क्यों नहीं हो रहा है, इसलिए कि अगर यहाँ हम देंगे डॉट नेम, ठीक है, अब देखें नाम शो करेगा, ये नाम शो कर रहा है। तो इस तरीके से हम लोकल जो होता है ना, local storage में get item set item use करते हैं, ठीक है। और दूसरा एक और कॉन्सेप्ट है कि भाई हम यूज़ कब करते हैं। देखें हमारे पास जब हम लॉगिन और रजिस्टर यूज़ करते हैं तो लॉगिन जब करते हैं तो हमारे पास एक टोकन आता है, तो टोकन बार बार तो आता नहीं है, एक बार एपीआई कॉल होती है, बार बार तो एपीआई कॉल नहीं कर सकते। फिर हम क्या करते हैं, टोकन जैसे ही आता है उसको हम स्टोर कर देते हैं local storage में या फिर session storage में। local storage बेहतर रहता है क्योंकि session storage में हम टेम्परेरी डेटा स्टोर कर सकते हैं, मतलब हम जब भी टैब क्लोज करेंगे डेटा चली जाएगी, इसलिए हम बेहतर यही है कि local storage use करें। तब मोस्टली हम यूज़ करते हैं local storage, क्योंकि टोकन को स्टोर करने के लिए आपके इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि local storage कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, ठीक है। और इसका एक और फंक्शन है, ठीक है, हमने सेट आइटम कर लिया, गेट आइटम कर लिया, और अब करेंगे हम के clear localStorage. Suppose let let sorry const const कांस्ट, यहाँ मैं कहता हूँ क्लियर local storage के नाम से एक मैंने फंक्शन बना लिया, ठीक है। यहाँ मैं करता हूँ, ध्यान से देखें, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, window dot localStorage dot clear, ठीक है, ये क्लियर आ गया, इसको क्लियर करते हैं। अब क्या होगा कि जो हमारी जो local storage वो क्लियर हो जाएगी। इसके लिए हम एक फंक्शन बटन यहाँ बना लेते हैं, बटन, ठीक है, यहाँ करते हैं क्लियर डेटा, ठीक है, नाम से, और यहाँ हम लगाते हैं ऑन क्लिक फंक्शन, ठीक है, ऑन क्लिक को यहाँ मैं करता हूँ इसको पेस्ट। अब देखते हैं होता है या नहीं होता है। देखें अभी जो पुरुषोत्तम शो कर रहा है, जिससे मैं इसको क्लिक करता हूँ वन टू थ्री नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ आप देखें, हम्म, यहाँ चलते हैं हम, देखें ये क्लियर हो गया। अब इसको हम रिलोड करेंगे तो ये पुरुषोत्तम शो नहीं करेगा, बिल्कुल नहीं करेगा। देखें, अच्छा करेगा करेगा करेगा, क्यों नहीं करेगा भाई? क्योंकि ये दोबारा जो है ना डेटा यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाती है local storage में। देखें ये आ गया। अब जैसे मैं इसको क्लियर करता हूँ ना, क्लियर हो गया। देखें यहाँ कुछ भी नहीं है। तो यह हम क्लियर इस, इस इसके लिए हम क्लियर यूज़ करते हैं। आपको समझ में आ गया? तो ये मेन तरीका है क्लियर करने का डेटा को। तो मुझे उम्मीद है आपको local storage यही यूज़ होता है मोस्टली local storage में। उम्मीद है आपको local storage सही समझ में आ गया है, और अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं बहुत सारी JavaScript पे एडवांस टॉपिक पे, एडवांस जो टॉपिक होते हैं हमारे, उन पे मैं वीडियोस बनाता हूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आपको समझ में आ गया है तो, वरना बिल्कुल ना करें, क्योंकि समझ में नहीं आया है तो फिर से देखें। So thank you so much, thanks for watching.